हेलो इंजीनियर्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Diploma Holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड लोक सेवा आयोग यानी UKPSC JE की तरफ से जो एग्ज़ाम आपके कराए गए थे सात मई से लेकर दस मई तक, जिनका रिजल्ट आपका इकतीस अक्टूबर को जारी किया गया था, ये परीक्षा आप लोगों की निरस्त कर दी गई है। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल लेटर में, टोटल यहाँ पर आपको चार पॉइंट दिए हैं, तो बारी बारी से हम यहाँ पर सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे कि आपका अब एग्ज़ाम कब होगा और यहाँ पर किन किन चीज़ों में संशोधन किया गया है। पहले पॉइंट में आपको बताया है, एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि विज्ञापन संख्या ए थ्री ई फोर दो हज़ार इक्कीस बाईस द्वारा छब्बीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस के द्वारा उत्तराखंड सम्मिलित राज्य कनिष्ठ अभियंता सेवा परीक्षा दो हज़ार इक्कीस का विज्ञापन प्रकाशित करते हुए उक्त के सापेक्ष सात से दस मई दो हज़ार बाईस को आयोजित लिखित प्राकृतिक वस्तुनिष्ठ प्रकार परीक्षा का परिणाम दिनांक इकतीस आठ दो हज़ार बाईस को घोषित किया गया था। यहाँ पर इन्होंने बताया है, ये रहा आपका विज्ञापन संख्या और ये विज्ञापन आपका छब्बीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस को जारी किया गया था और यहाँ पर आपका एग्ज़ाम हुआ है सात से लेकर दस मई दो हज़ार बाईस तक और इसका रिजल्ट आपका इकतीस आठ दो हज़ार बाईस को जारी कर दिया गया था। और दूसरे पॉइंट में यहाँ पर आपको बताया है, प्रश्नगत परीक्षा के संबंध में एस I T यानी स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम द्वारा कतिपय अभ्यर्थियों के अनुचित साधनों से परीक्षा देने की पुष्टि की सूचना लोक सेवा आयोग कार्यालय को उपलब्ध कराई गई है। परीक्षा की गोपनीयता एवं शुचिता के दृष्टिगत माननीय आयोग द्वारा सम्यक विचारोपरांत उत्तराखंड सम्मिलित राज्य कनिष्ठ अभियंता सेवा परीक्षा दो हज़ार इक्कीस के विज्ञापन संख्या दिनांक छब्बीस नवंबर दो हज़ार इक्कीस तथा तत्संबंधी आयोजित लिखित प्राकृतिक वस्तुनिष्ठ प्रकार परीक्षा के उक्त के सापेक्ष अद्यतन आहूत किए गए साक्षात्कार को निरस्त किया जाता है। तीसरे पॉइंट में आपको बताया है, इस संबंध में उत्तराखंड शासन के विभिन्न विभागों से प्राप्त होने वाले अधियाचनाओं एवं संगत सेवा नियमावलियों के अनुक्रम में सम्मिलित राज्य कनिष्ठ अभियंता के नवीन विज्ञापन माह अप्रैल दो हज़ार तेईस के द्वितीय सप्ताह तक प्रकाशित किया जाना एवं उक्त के सापेक्ष लिखित प्राकृतिक वस्तुनिष्ठ प्रकार परीक्षा का आयोजन माह अगस्त दो हज़ार तेईस के अंतिम सप्ताह में किया जाना प्रस्तावित है। यानी यहाँ पर आपको बताया है कि यहाँ पर आपका जो नया विज्ञापन है अप्रैल के तीसरे सप्ताह तक आएगा और आपका एग्ज़ाम अगस्त दो हज़ार तेईस में होगा।
ये आपकी एक संभावित डेट है। और चौथा पॉइंट यहाँ पर आपको बताया है, नवीन विज्ञापन के शासन द्वारा लिए गए निर्णय के अनुक्रम में साक्षात्कार की व्यवस्था को समाप्त किया जाएगा तथा पूर्व की उत्तराखंड सम्मिलित राज्य कनिष्ठ अभियंता सेवा परीक्षा दो हज़ार इक्कीस में सम्मिलित हुए ऐसे अभ्यर्थियों को जो नवीन विज्ञापन की आयु निर्धारण तिथि के अनुसार अधिवयस्क हो रहे हैं को उच्चतम आयु सीमा में छूट देने का प्रस्ताव शासन को संदर्भित किया जा रहा है। उक्त के अतिरिक्त कनिष्ठ अभियंता के नवीन विज्ञापन के सापेक्ष अभ्यर्थियों के आवेदन शुल्क में छूट का प्रस्ताव भी शासन को संदर्भित किया जा रहा है। यानी यहाँ पर आपको ये बताया गया है कि UKPSC की तरफ से जो पहले नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसमें बहुत से कैंडिडेट ऐसे होंगे जो अपने एज क्राइटेरिया के फाइनल स्टेज पर होंगे। अब जब ये नया नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा तो वो लोग शायद पहले के हिसाब से, पहले के एज क्राइटेरिया के हिसाब से यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ऐसे लोगों को यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन दिए जाने की बात की जा रही है। इनके नोटिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पर आप लोगों के पास लगभग पाँच से छः महीने का समय है और बहुत से कैंडिडेट यहाँ पर ऐसे भी होंगे जो बिल्कुल यहाँ पर जीरो लेवल से शुरू करेंगे, वो अब के बार इस परीक्षा के लिए एलिजिबल होंगे। आप लोग खूब अच्छे से मेहनत करिए, एग्ज़ाम तो आपका होगा ही। और ऐसे ही आप देख सकते हैं कि झारखंड में भी दो बार एग्ज़ाम कैंसिल हो चुका है, वहाँ पर भी काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। आप सभी अपना हौसला बना के रखिए। बाकी आप सबने कछुआ और खरगोश वाली कहानी ज़रूर सुनी होगी, आपको बस चलते रहना है।